हेलो दोस्तों, आप सभी को इस video में बताऊंगा कि आप अगर आप excel में ब्लैंक रो को डिलीट करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत, video बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके पास कोई excel डेटा है और आप चाहते हैं कि उसमें हमारे कुछ डेटा में ब्लैंक रो हैं और उनको हम ब्लैंक रो को कैसे डिलीट कर सकते हैं, तो इसके लिए आप सभी को क्या करना होगा, आपको video को कम्प्लीटली देखना है, video को स्किप नहीं करना। अगर आप video स्किप करेंगे तो आप प्रोसेस सही तरीके से समझ नहीं पाएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को क्या करना होगा, आपके पास जो भी excel डेटा है वो आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ मेरे पास कुछ excel डेटा है तो मैं यहाँ ये वाला ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ मेरे इस डेटा में मुझे ब्लैंक रो दिख रही है और ये ब्लैंक रो मुझे डिलीट करनी है तो वो मैं कैसे करूँगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको कंट्रोल ए से इस डेटा को सिलेक्ट कर लेना है। कंट्रोल ए से ये मैंने डेटा को सिलेक्ट करा। देन उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको कंट्रोल जी करना है। कंट्रोल जी करने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ आपको ये देखने को मिल रहा है स्पेशल, तो आपको स्पेशल को स्पेशल पे क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ आपको एक यहाँ पे यहाँ आपको ब्लैंक पे क्लिक करना है। ब्लैंक पे क्लिक करने के बाद आपको ओके, ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं। उसके बाद हमें क्या करना होगा, आपको कंट्रोल माइनस प्रेस करना है। माइनस प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ आपको देखने को मिलेगा शिफ्ट सेल्स अप। देन उसके बाद आपको देखने को मिलेगा एंटायर रो, तो हमें एंटायर रो पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद हमें ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे हम ओके पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो मेरा excel डेटा था वो उसमें मेरी जो ब्लैंक रो थी वो मेरी जो ब्लैंक रो थी वो डिलीट हो चुकी हैं। तो आप इस तरीके से शॉर्टकट की का यूज करके आप ब्लैंक excel डेटा में से ब्लैंक रो को डिलीट कर सकते हैं। तो आप video अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much, bye bye.